कुछ दिन पहले है शरलीन चोपड़ा ने mental और sexual harassment का complaint राजकुंद्र और शिल्पा सेटी के against में फाइल किया था और अब शिल्पा सेटी और राजकुंद्रा ने शरलीन चोपड़ा के against में 50 करोड़ रुपे का defamation case फाइल किया है शिल्पा और राज कुंद्रा का कहना है कि जो भी आरोप शर्लिन चोपडा ने लगाए थे सब false, fake और baseless है इसका कोई evidence नहीं है और ये सब पैसे एंठने के लिए किया गया है और शर्लिन चोपडा controversies create करके media attention लेना चाहती है शर्लिन चोपडा पर already Mumbai police ने FIR किया हुए और कई sections भी लगाए है फिर ये सब drama क्यों? और राज कुंद्रा और शिल्पा की तो इतनी बदनामी हो गई है पॉर्ण केस को लेकर फिर एक शर्लिन चोपडा के media attention से problem हो गई दाल में कुछ काला है शर्लिन चोपडा ने जो किया वो पैसों के लिए किया और राज कुंद्रा के case में हमने जाना कि ये लोग contract में घपला किया करता था तो क्या ये डूबे हुए पैसे निकलवाने का tactics था शर्लिन चोपडा का? और राज कुंद्रा क्यों देगा पैसे? अल्रेडी उसको करोड रुपे का नुकसान हो चुका है इज़त मिट्टी में मिली वो अलग हद हैं ये लोग भी पचास करोड होगा क्या शर्लिन चोपडा के पास? होता तो राज कुंद्रा की कंपनी में पौर्न एक्ट्रेस का काम करती? अच्छा आज तक किसी ने डिफेमेशन के इसमें पैसे दिये हैं क्या?